इमेजिन तुम्हारे पापा तुम्हें बोलते हैं कि एक पानी की बाल्टी भर कर ले आ, और तुम भी यस पापा यस पापा करते हो, पानी की बाल्टी को लाने जाते हो, बट जैसे उसको उठाते हो यू फील कि तुम इसको उठा ही नहीं पा रहे हो। तुम किसी तरह दो हाथों से उस पानी की बाल्टी को उठा लेते हो, चार कदम चलते हो, हाथों में भयंकर दर्द होती है, वापस रख देते हो। पापा के पास आकर बोलते हो कि पापा मेरे से बाल्टी नहीं उठी। पापा तुम्हारा मजाक बनाते हैं और कहते हैं कि
तेरी बाजुएं तो औरतों जैसी हैं, बिल्कुल रसगुल्ले की तरह पुलपुली, कुछ खाया पिया कर।
एंड तुम डिसीजन बनाते हो कि मैं आज से खाया पिया करूंगा, जोर लाऊंगा, शक्ति लाऊंगा। एंड जैसे तुम दूसरे कमरे में जाते हो तो तुम्हारे दादा तुम्हें कहते हैं कि तू इतना मोटा कैसे हो चुका है। एक हेल्दी यंग बच्चे का, खासकर जो तेरह बारह साल की उम्र से छोटा है, उसको पेट कैसे पड़ सकता है? अगर उसको पेट पड़ रहा है तो वो बीमारी का घर है। तो तुम सोचते हो कि मैं कम खाऊंगा, एंड तुम इसी प्रॉब्लम में गूंजते रहते हो, फंसते रहते हो, एंड तुम्हें समझ नहीं आता तुम्हें करना क्या है। पर वो तो चुत टैग था जिसको समझ नहीं आया। एक्चुअल Chadtag होता ना तो वो चीज़ को साफ step by step actionable plan के साथ फिक्स करता। इस प्रॉब्लम को हम कहते हैं skinny fat syndrome. Skinny fat syndrome almost हर इंडियन को है, अनलेस तुम जेनेटिकली ब्लेस्ड हो या फिर तुम बचपन से ही एक एक्टिव एनवायरनमेंट में पले बड़े हो। एंड I know तुम मेरा बचपन का रूप और कई सारे इंडियंस एक्टिव नहीं होते हैं बचपन में। मम्मी ही प्लेट उठाती है बेड से एंड चार कदम तक घर पे नहीं चलते हैं। फिजिकल फिटनेस दूर की बात है। मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ अगर तुम ये वीडियो पूरी देखोगे मैं तुम्हारा ये skinny fat syndrome completely fix कर कर दूंगा। पर एक वार्निंग है, आगे मैं जो भी कहने वाला हूँ वो बिल्कुल इस नींबू की तरह खट्टा कड़वा हो सकता है, पर लेकिन विटामिन सी से भरा हुआ होगा और तुम्हारे लिए हेल्दी होगा। इसलिए अगर आपको ये वीडियो छोड़नी तो छोड़ दो, क्योंकि मैं क्या कर सकता हूँ, India greatest self destruction channel कौन सा है? Chadtag. एंड ये एक जीवन का तथ्य है। वाह, देखो मैं आपको साफ सिंपल शब्दों में एक चीज बता देता हूँ। अगर तुम टीनेजर हो ना और तुम बीस या उन्नीस साल से छोटे हो, एक चीज को अपने दिमाग से परमानेंटली डिलीट कर दो, वो है weight loss. Weight loss as a teenager तुम्हें कभी भी नहीं करना है, अनलेस तुम इतने ओबीस हो कि डॉक्टर कह रहा है कि तुम हार्ट अटैक से कभी भी मर सकते हो, तुम इतने ओबीस हो कि तुम्हें टीनेज की एज में ही डायबिटीज हो चुका है, तुम्हें हार्ट ब्लॉकेज हो चुकी है। अगर उतना सवियर केस है तुमसे चला नहीं जा रहा है, I don't know कितनों को होगा, अगर तुम्हें उतना सवियर केस है तब तुम बेझिझक होकर वेट लॉस करो डॉक्टर से पूछ के। पर अगर तुम एक आम दुबला पतला या SKINNY FAT या किसी भी तरह का एक टीनेजर हो जिसको कोई घातक बीमारी नहीं लगी है ना शरीर में, नेवर एवर कट। और ये बात को अपने दिमाग में इस तरह फिक्स कर लेना कि मैं कल को कोई वीडियो बनाता हूँ जिसमें मैं कहूंगा कि वेट लॉस करो, तो तुम सीधा समझ जाना कि ये मेरे लिए नहीं है, मैं तो टीनेजर हूँ। कोई और वीडियो दिखाए कि ऐसे करें फैट लॉस, वैसे करें फैट लॉस, सीधा समझ जाना कि ये वीडियो तुम्हारे लिए नहीं है, तुम्हें वेट घटाना ही नहीं है क्योंकि तुम्हें कम खाना ही नहीं है। तुम पूछोगे क्यों भाई, तू क्या चाहता है हम टीनेजर अगली रहे और हमारी क्लास की लड़कियों को तू ले जाए? वेल, ऐसा नहीं है। देखो सिंपल शब्दों में बताऊं तो होता क्या ना, तुम टीनेजर हो, तुम्हारे हाथ पैर ये सब कुछ बड़ा हो रहा है। अगर तुम कम खाओगे या किसी भी तरह अपनी बॉडी को इतना बर्न करोगे कि वजन घट जाए तो तुम्हारा शरीर किसको प्रायोरिटी देगा? शरीर को बड़ा करने में या फिर वेट को लूज करने में? आंसर बड़ा सिंपल सा है, शरीर सारी प्रायोरिटी वेट को लूज करने में ही देगा एंड वो भूल जाएगा कि तुम्हें लंबा चौड़ा भी होना है। क्यों? बहुत सिंपल सी रीजन है भाई। अगर अभी इस वक्त तुम्हारे घर पे कुछ आपदा आ जाए, कुछ बीमारी पड़ जाए, कुछ भी तरह का पैसों की नीड हो जाए, तुम क्या करोगे? तुम सबसे पहले अपना कंप्यूटर, अपना टीवी, अपनी वॉच, अपना फोन, ये चीजें बेच दोगे। क्यों? क्योंकि इवन you know ये लग्जरी आइटम्स हैं एंड इनके बिना तुम मर नहीं जाओगे। तुम अपने घर को और अपनी जमीन को लास्ट में जाकर बेचोगे एंड जब हद से ज्यादा चीज पार हो जाए तो मे बी तुम अपना कुत्ता तक बेच दो कि पैसे बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सेम वे जैसे तुम्हारी बॉडी के पास एक आपदा आती है, जो खाना कम मिल रहा है, बर्न बहुत ज्यादा हो रहा है, तो बॉडी क्या करती है? सीधा लग्जरी को हटाती है। लग्जरी उसके लिए क्या है? मे बी मसल हो सकते हैं, मे बी हाइट का बढ़ना हो सकता है, मे बी किसी बॉडी पार्ट का बढ़ना हो सकता है। सो प्लीज ये चीज को कान को हाथ लगाकर अपने दिमाग में बसा लो कि नेवर एवर कट। अगर तुम एक टीनेजर हो, कट से मेरा मतलब है वेट लूज कभी भी नहीं करना है। तो अगर तुम टीनेजर हो तो करना क्या है? Let us talk about that. As a teenager तुम्हारा सिर्फ एक ही गोल होना चाहिए, वो है कि तुम्हें उतना खाना है जितनी तुम्हारे शरीर को कैलोरीज चाहिए। सिंपल, दैट इज इट। अगर तो तुम बहुत स्किनी बंदे हो ना, बहुत पतले, तो तुम ये वीडियो गलत देख रहे हो। मैंने पहले ही एक स्किनी टू बल्क वाली वीडियो बनाई है, तुम वो देख लो। पर अगर तुम एक ऐसा बंदा हो जो कि स्किनी फैट है, मतलब कपड़े पहन के पतला दिखता, कपड़े खोल के मोटा, तो तुम्हें मेंटेनेंस कैलोरीज पे खाना, तुम्हें ज़्यादा खाने की जरूरत नहीं है, ना ही कम खाने की जरूरत है। अगर फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे को गूगल बताता है तुम्हें तीन हज़ार कैलोरीज चाहिए तो तुम्हें तीन हज़ार ही खानी है, तो तुम कहोगे भाई मेरा वेट लॉस कैसे होगा इससे? बहुत सिंपल है, देखो तुम्हें वेट लॉस इस वक्त करना ही नहीं है, तुम्हें बस मसल को पुट ऑन करना है। व्हाट, ऐसा कैसे हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल मान लो ये तुम्हारी चर्बी है, जैकेट, ठीक है। अब जैकेट के अंदर कोई इंसान ही नहीं है, तो ये जैकेट कैसी होगी? लटकी हुई है ना, ढीली ढीली। पर जैसे एक इंसान मेरे जैसा पतला दुबला या एक वीक सा आदमी आ जाता है तो ये जैकेट थोड़ी बहुत डेफिनेशन ले लेती है, पर यहाँ से ढीली है, यहाँ से ढीली है। Now let us से इस जैकेट को ब्रॉक लेसनर पहन लेता है, ये कितनी घैंट शेप में दिखेगी, समझ रहे हो तुम? सेम वे जब तुम्हारी फैट है ना, वो एक जैकेट की तरह काम करती है। अगर वो सिर्फ ऐसे ही चढ़ी है बिना मसल मास के ना, तो वो थुल-थुली ऐसे पुल पुली एक संतरे जैसी लगती है, ऐसे लगता है क्यूट सी है उसको, तो ऐसे ऐसे करके मैं खेलूं। पर लेकिन जैसे अंदर उसके मसल आ जाता है तो वो फैट जो है वो बिल्कुल जैकेट की तरह ढाल ले लेती है एक तगड़ी बॉडी वाली। मैं तुम्हें एग्जांपल्स देता हूँ पावर लिफ्टर्स के एग्जांपल। जब भी आप किसी पावर लिफ्टर को देखते हो ना, तो वो ना ही फैट लगता है but at the same time वो मसल वाला भी लगता है, पर होता वो फैट है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भले उनको चर्बी चढ़ी है, इतने इतने दानव बने हैं, but at the same time उनमें मसल मास इतना ज्यादा होता है कि वो चार सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ किलो उठा रहे होते हैं डेडलिफ्ट वगैरह में। दैट इज इट. तुम्हें एज अ टीनेजर सिर्फ यही करना है। तुम्हें नेचुरली एब्स नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं, बहुत उम्र पड़ी है एब्स के लिए। अभी तुम्हारा सिर्फ इतना सा काम है, तुम्हारी मेंटेनेंस कैलोरी में तुम खाना खाओ, प्रोटीन भी काफी ज्यादा खाओ, अपने बॉडी वेट जितनी तो कम से कम खाओ, जितना किलो में बॉडी वेट है उतनी ग्राम प्रोटीन तो खाओ ही खाओ, एंड साथ में वर्कआउट करो। वर्कआउट जिम में भी कर सकते हो, घर में भी कर सकते हो, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, सब कुछ मिल जाएगा। एंड जब तुम अपनी मेंटेनेंस कैलोरी में खाओगे, साथ में वर्कआउट भी मारोगे, तो होगा क्या कि तुम्हारी वेट तो नहीं घटेगी, तो उस वजह से तुम्हारी हाइट, तुम्हारी ये साइज, हाथों का साइज, पैरों का साइज, सब कुछ बड़ा होगा। But at the same time क्योंकि तुम वेट लिफ्टिंग कर रहे हो और प्रोटीन खा रहे हो या वर्कआउट कर रहे हो, होम वर्कआउट, तो तुम्हारी बॉडी मसल को पुट ऑन करना शुरू कर देगी अंदर ही अंदर। चर्बी को नहीं घटाएगी, पर उसके अंदर अंदर ही जो मसल है वो पुट ऑन होना शुरू हो जाएगा। What do you think will happen next?
जैसे इस चर्बी के अंदर एक खतरनाक सी सुपर हीरो वाली छाती बाहर आएगी तो चर्बी भी छाती वाली शेप ले लेगी। And you will look absolutely phenomenal जब भी तुम टाइट कपड़े पहनोगे या मस्त कपड़े पहनोगे। And that is it simple इलाज for all the skinny fat teenagers पर now let just say आप टीनेजर नहीं हो and you are an adult जो कि कट कर सकता है मतलब वेट को भी लूज कर सकता है, क्योंकि तुम्हारे को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है भाई, तुम्हारा जो बड़ा होना था, जो छोटा होना था, वो हो चुका है। तो तुम सिंपल वे है भाई, सीधा एब्स को निकाल लो कम खाकर। अगर तुम्हारी बॉडी को चाहिए तीन हज़ार कैलोरीज तो तुम सीधा पच्चीस सौ खाना शुरू करो, छह मंथ में तुम्हारे एब्स आ जाएंगे, इतना ज़्यादा फैट चला जाएगा। उसके बाद तुम पच्चीस सौ या छब्बीस सौ कैलोरी खाकर जिंदगी भर के लिए बल्क करना, लीन बल्क जो होता है जिसमें तुम मेंटेनेंस या मेंटेनेंस से हल्का सा एक चम्मच भर ऊपर खा रहे हो एंड एब्स भी रह रहे हैं, मसल भी पुट ऑन होता रह रहा है। इसका मैं एग्जांपल दूंगा तुम्हें, जैसे कि जेफ कैविलेयर है, एथलीन एक्स, वो बंदे को कभी देखा तुमने बिना एब्स के, कब से लीन बल्क कर रहा है। एंड इसी को हम लीन बल्क या मैन गेन भी कहते हैं कि तुम मेंटेन भी कर रहे हो पर साथ में गेन भी कर रहे हो, तो तुम चर्बी को नहीं चढ़ा रहे हो पर मसल को चढ़ा रहे हो, इसे इसे हम कहते हैं मैन गेन। तो तुम्हारे लिए एक ही सिंपल सोल्यूशन है मैन गेन। तो बेसिकली करना क्या है, अपनी बॉडी को देखना शीशे में, तुम्हें क्या चाहिए, कितने एब्स चाहिए, कैसे एब्स चाहिए, इमेजिन कर लिए। उसके बाद कम खाना शुरू कर दिया, पच्चीस सौ कैलोरी है, मान लो तीन हजार थी तो पच्चीस सौ खाना शुरू कर दी। उसके बाद धीरे धीरे फैट जा रहा है, उस टाइम पीरियड तक अपनी फैट को जाने दो, तब तक जाने दो जब तक तुम्हारे को तुम्हारी ड्रीम एब्स की डेफिनेशन नहीं मिल जाती या तुम्हें अपनी बॉडी बेस्ट नहीं लगती। जिस दिन लग गई उस दिन रुक जाओ, अब मेंटेनेंस पे खाते रहो एंड जिंदगी भर के लिए आराम से वेट लिफ्टिंग करो, थोड़ी थोड़ी स्ट्रेंथ बढ़ाओ, थोड़ा थोड़ा मसल बढ़ाओ, दस बीस सालों बाद तुम्हारी बॉडी एक बहुत ही एस्थेटिक बॉडी बन चुकी होगी। अब बात करते हैं उनकी जो कि इसका ऑपोजिट रूट लेते हैं कि स्किनी फैट है बट साथ में बल्क करेंगे। देखो ये route in my humble opinion, humble opinion मेरा अपना ओपिनियन है, तुम्हें चुभती बात तो चुभती रहा, I don't care, इसलिए चैनल लेमन चुसवाता है। ये बॉडी एक्सट्रीमली अनहेल्दी होती है, हार्ट पे बहुत ज्यादा प्रेशर डालती है and I have done this. अभी बस कुछ टाइम पहले I started bulking, बस तीन चार मंथ पहले मैंने प्लान बनाया कि अब यूट्यूब से पैसे कमा रहा हूँ, let's dirty bulk, खूब सारा प्रोटीन खाएंगे, सब करेंगे कि चलो बॉडी बन जाएगी, कपड़ों में बॉडी तो लगेगी अच्छी। What happened was suddenly मेरे हाथ सुन रहना शुरू हो गए, एकदम से हाथों में वो कीड़े दौड़ते हैं ना, एकदम जैसे ब्लड रुक जाता है जब कुछ अलग पोजीशन में हाथ और पैर। रैंडम इंस्टेंसेस में मैं एडिट कर रहा हूँ, मेरे पैर और हाथ सुन हो जा रहे थे और मेरे को फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम हो गई, लगातार मैं वॉशरूम दौड़ रहा था। सडनली मेरे हार्ट में पल्पिटेशंस होती थी, पल्पिटेशंस बोले तो एकदम हल्की से दर्द नहीं पड़ती, वो होती थी। मैं शॉक हो गया कि मुझे हो क्या रहा है। मैंने डॉक्टर को दिखाया एंड उसने नॉर्मल सा मेरा इंसुलिन वगैरह शुगर वगैरह टेस्ट किया, he said it is normal and उसने मेरे को ब्लड टेस्ट रिकमेंड किया। पर क्योंकि मुझे पता था मेरे को क्या प्रॉब्लम है, मैं तुम ज़्यादा ओवर ईट कर रहा हूँ, मोस्ट प्रोबेबली मेरा कोलेस्ट्रॉल या बीपी वगैरह बढ़ रहा है, that is why मैंने सीधा कैलोरीज को कट डाउन कर दिया, चैड मैक्स चैलेंज शुरू कर दिया and guess what happened, I am completely normal now. मेरे को कोई भी तरह की किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। हाँ मेरा साइज घट गया है, बट what फिर क्या हुआ, मेरा मुंह भी बेटर हो गया एंड मुंह को छोड़ो यार, मेरा मुंह बेटर नहीं भी होता, अगली भी हो जाता, who gives a fuck, मेरी हाथ और पैर तो नहीं सुन हो रहे कम से कम, ओ, ये तो नहीं हो रहा कम से कम। So what you are doing is, अगर तुम बल्क कर रहे हो ना, you are basically killing yourself, खासकर अगर तुम डर्टी बल्क कर रहे हो। तुम्हें बल्क करना तो भाई इतना करोगे तुम दो सौ कैलोरी ज़्यादा खा रहे हो अपने मेंटेनेंस से। नेवर एवर do this कि तुम स्किनी फैट हो और तुम्हें बहुत वो है कि भाई मैं तो झोटा बन जाऊंगा, और तुम्हें दस हज़ार कैलोरी खाऊंगा, ये गलती मत करना, बहुत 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 अनहेल्दी। अगर इतना खाना है तो प्लीज़ ध्यान से सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, अंकित बयानपुरिया बन जाओ, डिट्टो उसका वर्कआउट स्टाइल सब कुछ कॉपी कर लो, दिन भर वर्कआउट करो, वो तभी बॉडी डाइजेस्ट कर पाएगी एंड मे बी कोलेस्ट्रॉल वगैरह नहीं बढ़े। पर अगर तुम सोच रहे हो कि मैं तो एक ऑफिस गोइंग स्कूल गोइंग किड हूँ, मैं तो दबा के पे लूँगा खाना और पचा लूँगा, भाई भगवान को प्यारे जाओगे, ट्रस्ट मी, कुछ ना कुछ तुम्हें दिक्कत आ जाएगी, मे बी स्ट्रोक वगैरह आ जाए। इसलिए नेवर एवर डर्टी बल्क। मैं अपने पर्सपेक्टिव से, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से खुद ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ बता रहा हूँ। तुम्हारी फटती है ना जबकि हाथ पैर इतनी सी उम्र में सुन हो रहे हैं भाई, डर लगता है कि एक तरफ यार यूट्यूब चैनल ग्रो हो रहा है, वहाँ मर गया मैं इस वक्त कहीं तो क्या होगा फिर, मेरे तो सब सपने अधूरे रह जाएंगे, समझ रहे हो। तो अगर तुम्हें लंबी लाइफ जीनी है, हेल्दी लाइफ जीनी है, don't over heat. मेरी पूरी पीठ पे एक्ने हो गई थी, इस वजह से मैं फोटो अटैच करता हूँ तो कितनी गंदी एक्ने हो गई थी सिर्फ ज़्यादा खा खा के। तो अब मैंने अपनी कैलोरीज को कट डाउन कर लिया, इंटरमिटेंट फास्टिंग करता हूँ एंड हेल्दी फील करता हूँ। तो बेसिकली अगर तुम स्किनी फैट टीनेजर हो, all you have to do is eat at maintenance. अगर तुम एक स्किनी फैट अडल्ट हो जो कि टीनेजर नहीं है, टीनेजर से बड़ा है, तो तुम्हें सिंपल सी चीज़ करनी है भाई, वो है अपनी मेंटेनेंस कैलोरीज से कम खाओ, पाँच सौ छः सौ, ओवर टाइम अपना फैट लूज होने दो। जब आपको आपकी फेवरेट बॉडी फैट परसेंटेज मिल गई, आपको लग रहा है कि वाह यार मैं कितना मस्त लग रहा हूँ, that is it, full stop. अब तुम उसी कैलोरी को जीवन भर खाते रहो, हल्का हल्का मसल चढ़ेगा भाई, मे बी साल में दो या एक किलो मसल चढ़ेगा, पर लेकिन तुम्हें अपनी बॉडी अच्छी भी लगेगी, एस्थेटिक भी लगेगी, तुम हेल्थी भी फील करोगे। एंड अगर तुम्हें ये कैलोरी वैलरी कुछ समझ नहीं आया कि भाई बोला क्या, तो एक सिंपल सी ट्रिक बता रहा हूँ, इस चैनल में प्लेलिस्ट सेक्शन है, वहां जाओ, वहां पर मैंने कैलोरीज को डिटेल में समझाया कि होती क्या है। मुझे पता है तुम में से कईयों को नहीं आया होगा समझ, प्लीज अपने आप को सिखा लो। ये नॉलेज कोई ऐसे नहीं है कि ले लेंगे, इंपॉर्टेंट नॉलेज है, सबको पता होनी चाहिए। इट इज लाइक कि जिस तरह सबको आज के टाइम पे साइकिल चलानी आनी चाहिए, कम से कम सेम भी इतना पता होना चाहिए कि कैलोरीज होती क्या। प्लीज मुझे पता है तुम्हें नहीं पता है, आलस मत करो। अभी रात के तीन बजे पोटी करते करते कभी भी वीडियो देख रहे हो, एक बार प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके वर्कआउट एंड डाइट में अपनी वीडियो देख लेना कि कैलोरीज होती क्या, काउंट कैसे करते हैं, झंझट क्या पूरा का पूरा। अगर आप अपनी लुक से परेशान हो, खासकर इसकी चेहरे की लुक से, और आप चाहते हो कि आप भी इस तरह का लुक्स मैक्स करो जैसा मैंने किया है, तो आप डिस्क्रिप्शन का फर्स्ट लिंक चेकआउट कर सकते हो। ट्रस्ट मी, आपके वर्थ इट होने वाला है। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा Insta page and discord server मिलेगा, दोनों को ज्वाइन और फॉलो बटन दबा दो। I will be seeing you next time, till then as usual to see everyone, जागते रहो। वाह।